Hi guys, this is Manoj Baghel, English language trainer and career coach. आइए आज हम शुरुआत करते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम सीखने वाले हैं नॉन एक्शंस को। अभी तक हमने जाना एक्शंस कैसे काम करते हैं, लैंग्वेज के अंदर एक्शन भी काम करते हैं। दुनिया की हर लैंग्वेज के अंदर हम लोग बातचीत सेंटेंस के माध्यम से करते हैं और सेंटेंस हमारा दो तरह का होता है, जिसमें पहला टाइप आता है एक्शन, यानी वो वाक्य, वो सेंटेंस जिसमें काम होता है, और दूसरा होता है नॉन एक्शन, यानी वो सारे वाक्य जिसमें काम नहीं होता है। तो आज हम उन्हीं नॉन एक्शंस पे बात करने वाले हैं। और डियर फ्रेंड, जितने भी लैंग्वेज होती हैं सब में बेसिक यही होता है, इसलिए दुनिया की हर लैंग्वेज के अंतर्गत नॉन एक्शन सेंटेंस में ये कुछ स्पेशल कैटेगरी आती है, उन्हें हम जानते हैं ये स्पेशल कैटेगरी कौन सी होती है, राइट। तो मैं बात करने वाला हूँ नॉन एक्शन। नॉन एक्शन जैसे नाम से ही पता चल रहा है, जिसमें काम नहीं होगा। तो अब ऐसे कौन कौन सी कंडीशंस होंगी, कौन कौन से टाइप्स होंगे जिसमें काम नहीं होता है। जब एक व्यक्ति इंट्रोडक्शन के दौरान अपना नाम बताता है तो वो जो नाम बताना होता है वो हमारा नॉन एक्शन की कैटेगरी में आता है, क्योंकि उसमें कोई काम नहीं होता है। For example, I Manoj Baghel, तो I Manoj Baghel में मैं कुछ काम कर रहा हूं क्या? नहीं, मैं कोई काम नहीं कर रहा हूं, सिर्फ I am Manoj Baghel में मैं अपना इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, अपना नाम बता रहा हूं। इन the same manner मैं बात करता हूं he is mister Ramesh, वह मिस्टर रमेश हैं, तो इसमें भी मैंने क्या किया, उनका सिर्फ नाम बताया, यानी कि उन्हें संबोधन किया उनके नाम से, that means मैंने कोई काम नहीं किया। तो जब इस तरह की बात होती है तो वो सारी की सारी किस में जाते हैं, नॉन एक्शंस के अंदर जाते हैं। तो चलिए आज सीख लेते हैं कि नॉन एक्शन के अंदर हमारे पास कितने तरह की कंडीशंस होंगी। So there are four types of conditions in non action sentences. The first is name, यानी एक व्यक्ति जब हम नाम बताएगा तो वो किस में जाएगा, नॉन एक्शन में जाएगा। एंड सेकंड is profession, जब वो अपने व्यवसाय के बारे में बात करेगा तो वो किस में जाएगा, नॉन एक्शन में जाएगा। एंड थर्ड is quality, जब वो अपनी क्वालिटी के बारे में बात करेगा, दूसरे की क्वालिटी के बारे में बात करेगा तो वो किस में जाएगा, नॉन एक्शन में जाएगा। कंडीशन, तो कंडीशन की बात करेगा तो वो भी नॉन एक्शन के अंदर जाएगा। तो हमारे पास ये चार टाइप के सेंटेंसेस होते हैं जो नॉन एक्शन कैटेगरी में आते हैं। पहला है नेम, दूसरा है प्रोफेशन, तीसरा है क्वालिटी एंड चौथा है कंडीशन। तो मेरे साथ प्रैक्टिस कर लीजिए, बोल दीजिए एक बार, name, profession, quality, condition. Name, profession, quality, condition. Name, profession, quality, condition, right. तो ये चार कैटेगरी को हम लोग जानते हैं। तो नेम की बात करेंगे तो I am, नाम बताने का बेहतरीन तरीका I am या फिर my name is करके हम बात कर सकते हैं, लेकिन my self का यूज ना करें, राइट। My self एक इनफॉर्मल होता है, राइट। तो फॉर्मल वे में हम लोग उसका यूज नहीं कर सकते हैं, ग्रामेटिकल टर्म्स में जाएंगे तो वो गलत भी होता है। हाँ, इनफॉर्मल चलेगा, आप दोस्त यारों से मिल रहे हो, पार्टी शार्टी में मिल रहे हो, yes myself this this, but when we are in professional way, right, तो उसे लैंग्वेज में शामिल नहीं करना है। चलिए now we talk about profession यानी व्यवसाय। आप क्या करते हैं, तो मुझे बताना है I am Manoj Baghel, I am a teacher.
I Manoj Baghel, I am a teacher. So I am a teacher में मैं कोई काम कर रहा हूँ क्या? नहीं। अगेन मैं कोई काम नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ अपने बारे में बता रहा हूँ, उसमें कोई काम नहीं हो रहा। तो अगेन वो सेंटेंस किसमें गया? नॉन एक्शन कैटेगरी में गया, right. In the same way मुझे बताना है मिस्टर रमेश के बारे में, he is a doctor. तो he is a doctor में उन्होंने कोई काम किया क्या? नहीं, उन्होंने भी कोई काम नहीं किया, तो वो क्या हो गए? डॉक्टर हो गए। That means उसका प्रोफेशन डॉक्टर हो गया, राइट। एंड अब हम बात करते हैं हमारा क्वालिटी। क्वालिटी मतलब गुण, quality that means adjective. So मुझे बताना I am handsome. I am handsome मतलब मैं खूबसूरत हूं। It's only a sentence, don't comment, okay. तो अभी हम बात करें I am handsome और मिस्टर रमेश के बारे में बात कर रहा हूँ, he is intelligent enough. तो he is intelligent enough, वो पर्याप्त इंटेलिजेंट हैं, वो भरपूर इंटेलिजेंट है, ऐसा हम बोल सकते हैं। एंड मुझे बताना है this class is very big, this class is big, ये जो क्लास है वो कैसी है? बड़ी है, राइट। तो इसका एडजेक्टिव हो गया। तो हमने जाना कि क्वालिटी के अंदर हम हमेशा उन चीजों के बारे में बात करते हैं, उनकी गुण के बारे में बात करते हैं। And fourth is condition. Condition मतलब अवस्था, स्थिति, राइट। तो मुझे बताना I am happy, तो मेरी स्थिति जो है इस समय मैं बड़ा खुश हूँ, राइट। तो मैं खुश हूँ, मेरी स्थिति क्या है? Happy, right. In the same way मुझे बताना he is upset, तो mister Ramesh is upset just because of he is a doctor, he is a medical professional, that's why he is upset, because of heavy workload maybe or another reason, but he is upset. तो he is upset मतलब इस समय जो उनकी कंडीशन है वो क्या है? वो अपसेट है। And this classroom is hot, और ये जो कमरा है, ये जो क्लासरूम है, ये कैसा है? गर्म है। तो ये भी क्या होगी? इसकी स्थिति हो गई, राइट। तो हमने जाना कि हमें नॉन एक्शन के अंतर्गत हमारे पास चार कंडीशन आती हैं। पहला है नेम, दूसरा प्रोफेशन, तीसरा क्वालिटी एंड चौथा कंडीशन, राइट। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। और इसके लिए प्रैक्टिस के लिए हमारे पास एक ही तरीका है, सिंपल। मैं आपसे जानना चाहता हूँ are you, तो मैं are you में प्रोफेशन भी जान सकता हूँ, are you में क्वालिटी भी जान सकता हूँ, राइट। सो मैंने जाना are you doctor? No, I am not a doctor, but he is a doctor, right. तो इस स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए आज हमें प्रैक्टिस करना है। हम इसके लिए क्वालिटी की भी बात करेंगे एंड इसके लिए हम लोग प्रोफेशन की भी बात करेंगे। तो हम लोग दोनों ही कंडीशन में इसका यूज कर सकते हैं। इवन आप नाम में भी यूज कर सकते हैं। किसी डिपार्टमेंट में आप गए और आपको मिस्टर वर्मा से मिलना है, राइट, और आप देखते हैं कि ये व्यक्ति बैठा लग तो यही रहे हैं, आप उनसे पूछे are you mister Verma? वो कहता है no no, I am not mister Verma but he is mister Verma. Okay okay okay, actually I want to meet him, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, राइट। तो इस वे में हम लोग इस स्ट्रक्चर को यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं name of professions. So dear friends, मैंने देखा है बहुत बार हम लोग इनसे बोलना तो चाहते हैं लेकिन हमारे पास वो वर्ड्स नहीं मिलते हैं। तो आज मैंने अपनी इस डिक्शनरी में से निकाल के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोफेशंस को यहाँ रखा है जिसे हम डेली लाइफ में यूज करते हैं और कई बार हमें उनके बारे में पता नहीं होता है, राइट। तो आज हम उन सारे के सारे प्रोफेशंस को इंग्लिश में सीखेंगे और इंग्लिश में क्या बोलते हैं, राइट। वैसे बहुत सारे कॉमन हैं, डॉक्टर, इंजीनियर और इसके अलावा अकाउंटेंट, है ना, उन सारे प्रोफेशंस को मैंने नहीं रखा है, लॉयर, ये सारे प्रोफेशंस को मैंने नहीं रखा है just because of these are very common, right. तो चलिए जान लेते हैं। पहला आता है हमारा एस्ट्रोलॉजर। एस्ट्रोलॉजर की बात करेंगे तो एस्ट्रोलॉजर ज्योतिषी, ज्योतिषी यानी जो ब्रह्मांड के नक्षत्रों के बारे में नॉलेज रखता है, that is called astrologer, right. So are you astrologer? No, I am not astrologer, but he is astrologer, right. Auditor, audit करने वाला, जांच पड़ताल करने वाला। किसी भी डिपार्टमेंट में एक ऑडिटर होता है, वो क्या करता है, चीजों को जांच पड़ताल करता है। आर्टिस्ट, कलाकार, यानी जो अपने हाथ से कारीगरी दिखाता है। आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट मतलब जो भवन निर्माण कार्य में अपनी कलाकारी दिखाता है, भवन निर्माण कार्य में वो उसको ब्लूप्रिंट देता है, यानी कि एक ब्लूप्रिंट पहले से तैयार करके देता है, उसी फॉर्मेट पे फिर वो बनता है, राइट। अगला है बार्बर। बार्बर मतलब नाई। तो हम लोग जानते हैं एक मूवी आई थी शाहरुख खान की, बिल्लू बार्बर, राइट। बार्बर मतलब नाई। ब्रोकर यानी दलाल, जो मीडिएटर होता है, जो बीच का पैसा खाता है, that is called Dalal, broker, right. Butcher, butcher मतलब कसाई, राइट। तो हम लोगों ने एक कॉमन वर्ड सुन रखे हैं, ब्लैक स्मिथ मतलब लोहार, जो लोहे का काम करने वाला है, that is called blacksmith. Black मतलब काला, क्या होता है, काला हमारा होता है लोहा, right. And gold, gold smith हो गया सुनार, जो सुनार का काम करेगा यानी गोल्ड का काम करेगा, वो क्या हो जाएगा, सुनार। अगला है सॉफर। सॉफर क्या होता है, इसे चॉपर मत पढ़ना, ये सॉफर है, राइट। साउंड में बहुत दिक्कत आती है तो प्रोनाउंस इसको हम क्या करेंगे, सॉफर। सॉफर होता है ड्राइवर यानी कार चालक। तो कार चालक तो ड्राइवर भी होता है, फिर ड्राइवर और सॉफर में क्या अंतर है? ड्राइवर हो गया, for example I am owner of car and I myself driving car, मेरी कार है और मैं ही ड्राइव कर रहा हूँ, that is called driver, right. But मैंने एक व्यक्ति को हायर किया हुआ है सिर्फ और सिर्फ किस बात के लिए कि आप मेरी गाड़ी चलाएंगे, that is called chauffeur, यानी कि चालक जिसे हमने हायर किया हुआ है, जिसे हम सैलरी दे रहे हैं सिर्फ चलाने के लिए, that is called chauffeur, right. Okay, अब बात करते हैं कल्टीवेट। कल्टीवेट से बना है कल्टीवेटर यानी कृषक, कृषि, कल्टीवेट होता है कृषि और उसी से बना है कृषक यानी किसान, कल्टीवेटर, राइट। कोबलर यानी मोची, है ना। इसके अलावा कन्फेक्शनर यानी हलवाई, राइट। तो जितने भी लोग, अगला आता है हमारा एडिटर। एडिटर मतलब संपादक। तो हमने देखा है जितने भी न्यूज़पेपर होते हैं वहाँ संपादक होते हैं, एडिटर होते हैं जो एडिट करते हैं न्यूज़ को, right. In the same way florist, flower से बना हुआ है फ्लोरिस्ट। फ्लोरिस्ट मतलब फूलों का विक्रेता, यानी एक व्यक्ति जो फूलों का प्रोफेशन फूलों के प्रोफेशन में है या फूलों का काम करता है वो क्या कहलाएगा? हमारा फ्लोरिस्ट कहलाएगा। अगला आता है गेट कीपर। गेट कीपर मतलब दरमियान, यानी कि चौकीदार। तो एक तरह से हम चौकीदार भी बोल सकते हैं गेट कीपर को, जो गेट घर के बाहर रहता है गेट कीपर। शॉपकीपर यानी वो सारे के सारे दुकानदार जो दुकान चलाते हैं, that is called shopkeeper. Green grocer यानी सब्जी के ठेले वाला आदमी क्या कहलाएगा? ग्रीन ग्रोसर कहलाएगा। जगलर, जगलर होता है जादू दिखाने वाले, जगलर है ना। जैसे एक मूवी आई थी धूम 3, जिसमें वो जगलर का काम करता है आमिर खान, राइट। तो जगलर जादू दिखाने वाला। हॉकर और वेंडर, जो गली गली जाते हैं, फेरी लगाते हैं, that is called hawker and vendor. In the same way mason, mason होता है राजमिस्त्री, जो मिस्त्री होते हैं उसे हम मैसन बोलते हैं, है ना। इसके अलावा मिल्क मैन यानी जो दूधिया होता है, जो हमारे घर दूध देने आता है, that is called milk man. इसके अलावा हम बात करते हैं पिलग्रिम, है ना। तो पिलग्रिम क्या होता है? पिलग्रिम होता है तीर्थ यात्री। तीर्थ यात्रियों को हम क्या बोलेंगे? पिलग्रिम बोलेंगे। और इसके अलावा प्रोपराइटर, प्रोपराइटर मतलब मालिक, किसी भी व्यवसाय का मालिक प्रोपराइटर कहलाता है और उसे हम प्रोपराइटरशिप भी बोलते हैं। प्रोपराइटरशिप का मतलब हो गया मालिकाना हक, right. In the same way हम बात करते हैं स्वीपर। स्वीपर मतलब गली में जो झाड़ू लगाने वाला आता है वो कौन है? स्वीपर है, राइट। स्कल्पचर, जो व्यक्ति मूर्तियां बनाता है, राइट, स्कल्पचर मूर्तिकार कहलाता है। ट्यूटर यानी ट्यूशन पढ़ाने वाला, like me, like some other teachers, right. Junk dealer, junk मतलब कबाड़ा, और जंक में डील करने वाला क्या कहलाएगा? जंक डीलर यानी कबाड़ी। कबाड़ी को हम क्या बोलेंगे? Junk dealer, right. Usurer, usurer होता है जो व्यक्ति ब्याज पर पैसा देता है, हैवी ब्याज पर पैसा देता है, वो यूजरर कहलाता है, उससे हम कहते हैं सूदखोर, राइट। पॉटर, पॉटर कौन? हैरी पॉटर वाला पॉटर यानी कुमार, राइट। एंड पोर्टर, पोर्टर होता है कुली, राइट। इसमें कंफ्यूज मत होना, पॉटर एंड पोर्टर, पोर्टर मतलब कुली, राइट। एंड प्रीस्ट, प्रीस्ट मतलब पादरी या पुजारी, तो हम प्रीस्ट कहते हैं। So these are some professions जिसका हम यूज करते हैं। समटाइम्स हमें कुछ कंफ्यूजन होता है तो इस हमारे कंफ्यूजन दूर हो जाएगा और इनका हमें यूज करना है, राइट। चलिए अब हम बात करते हैं सम यूजफुल क्वालिटीज, कुछ ऐसी क्वालिटीज। अब मुझे बताना एक आदमी अच्छा है, गुड है, बैड है, इंटेलिजेंट है, हैंडसम है, ये बहुत कॉमन क्वालिटीज है, ये तो हर व्यक्ति जानता है। तो मैंने आपके लिए कुछ सेलेक्ट करके कुछ अच्छी क्वालिटीज को निकाला है जो स्टैंडर्ड है, ईडियमिक है यानी कि मुहावरेदार है, उसे यूज करने से सामने वाले को ये लगेगा कि आपकी इंग्लिश पे बहुत अच्छी पकड़ है। सो I hope आप उन सारी क्वालिटीज को अपनी लैंग्वेज में शामिल करेंगे। तो चलिए मैं बताता हूँ। पहला हमारी क्वालिटी आती है बिग गन। बिग गन मतलब एक महत्वपूर्ण व्यक्ति, एक बड़ा व्यक्ति, लाइक अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन है big gun, Salman Khan is a big gun, right. तो ये एक अच्छी personality. Modi is a big gun जिसकी बहुत सारी फ्रेंड फॉलोइंग है, तो वो क्या कराएगा? बिग गन, महत्वपूर्ण व्यक्ति। ब्लैक शीप, ब्लैक मतलब काला, शीप मतलब, तो ब्लैक शीप को बोलेंगे छुपा हुआ शत्रु, यानी कि जो आपके बीच में ही रहता है और आप ही को डसने की कोशिश करता है। तो कई बार ऐसा होता है, महाभारत में जैसे हमने देखा, राइट, तो वो क्या कहलाएगा, ब्लैक शीप कहलाएगा। अगला है बुक वॉर्म। बुक वॉर्म होता है किताबी कीड़ा। तो आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो सिर्फ किताबों में ही लगे रहते हैं, वो किताबों को समझते नहीं, सिर्फ पढ़ने में लगे रहते हैं, रटने में लगे रहते हैं। That is called book worm, किताबी कीड़ा हम बोलेंगे उसे। डार्क हॉर्स, छुपा हुआ रुस्तम। डार्क हॉर्स अच्छा वर्ड है। फॉर एग्जांपल एक व्यक्ति है जो, एक लड़का है, एक स्टूडेंट है जो क्या करता है, अपने फ्रेंड के साथ बाहर खेलता रहता है और ज़्यादातर आप खेलते हुए उसे देखेंगे, बट वो वर्सेटाइल है, उसके अंदर ज़बरदस्त क्वालिटी है और ज़बरदस्त क्वालिटी उसके अच्छे मार्क्स आते हैं, गेम्स में भी बड़ा अच्छा है, तो वो क्या है, छुपा हुआ शत्रु, छुपा हुआ रुस्तम। यानी कि जिस समय लोग उसे ये सोचते हैं कि ये तो बेकार है, लेकिन वो उतना ही बड़ा कलाकार है, that's called छुपा हुआ रुस्तम यानी डार्क हॉर्स, राइट। आगे हम बात करते हैं चैटर बॉक्स। तो आपने देखा होगा हर फैमिली के अंदर कोई ना कोई व्यक्ति ऐसा होता है जो बहुत ज़्यादा चाय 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 करता रहता है, चैटर बॉक्स होता है, बड़बोला होता है, बहुत सारी बातें करता है, राइट। तो उसे हम बोलेंगे chatter box. So are you a chatter box? No, I am not a chatter box, but my brother is a chatter box, right. इसके अलावा हम बात करते हैं चाइल्डिश। चाइल्डिश का मतलब है एक व्यक्ति जिसकी उम्र तो काफी हो गई है लेकिन हरकतें बचकाना करता है और इतनी बचकाना हरकतें करता है कि गुस्सा आ जाता है, राइट। तो that is called childish. और चाइल्ड लाइक होगी जब छोटे छोटे बच्चे होते हैं, मासूम से बच्चे होते हैं, वो क्या करते हैं, बच्चों वाली हरकतें करते हैं, उनकी हरकतें हमें क्यूट लगती हैं, बड़ी प्यारी लगती हैं, तो चाइल्ड लाइक, राइट। तो चाइल्ड लाइक और चाइल्ड इसमें अंतर क्लियर हो गया होगा, I hope, right. अगला है freelancer. So are you freelancer? यानी एक व्यक्ति जिसके पास टैलेंट है, वो काम तो करता है लेकिन किसी के अंडरटेकिंग काम नहीं करता है। For example I am a teacher, मैं टीचिंग करता हूँ बट मैं किसी स्कूल में काम नहीं करता हूँ, मैं किसी कोचिंग में काम नहीं करता हूँ, मेरा खुद का काम है, मैं खुद फ्री होके, मेरा मन हुआ तो काम किया, नहीं हुआ तो नहीं किया, that is called freelancer, यानी कि खुद की इच्छा से काम करना, राइट। अगला बात करते हैं एक्सेंट्रिक। एक्सेंट्रिक वर्ड बड़ा अच्छा है। आपने देखा होगा आजकल लोगों के अंदर सहन शक्ति बड़ी खत्म हो गई, जरा सी बात पे इरिटेट हो जाते हैं, तुनक मिजाज हो गए हैं, that is called eccentric, यानी सन की सनक बोलेंगे इसे, राइट। तो he is eccentric, right. अगला है नटोरियस। एक होता है फेमस, फेमस होता है पॉजिटिव वे में एक व्यक्ति प्रसिद्ध हो रहा है। एक होता है नटोरियस, नटोरियस मतलब नेगेटिव वे में, तो कुख्यात जिसे हम बोल सकते हैं। तो पुराने जमाने में चंबल के डकैत होते थे, वो कुख्यात बदमाश होते थे। शोले मूवी में जो डकैत है गब्बर, वो क्या है, नटोरियस है, है ना। तो आप बच्चों के लिए भी यूज कर लेते हैं नटोरियस। हाँ, ये वर्ड बहुत यूज किया जाता है, well off, he is well off. तो आज की डेट में हम देख रहे हैं कोरोना वायरस चल रहा है, कोरोना वायरस में हम लोग मदद कर रहे हैं लोगों की, तो गरीब लोगों की मदद करना बड़ी अच्छी बात है। लेकिन कई बार कुछ ऐसे लोग होते हैं जो वेल ऑफ होते हैं, यानी कि धनी धान्य होते हैं, पैसे समृद्ध होते हैं, उनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं होती है, उसके बाद भी हम उसकी मदद कर देते हैं, वो इस चीज़ का फायदा उठा लेते हैं। तो मुझे बताना है mister Raj is well off, उसकी मदद ना करें, है ना, so don't help him, right. तो वेल ऑफ मतलब समृद्ध होना। अगला है ओपन बुक, खुली किताब। जैसा मैं सामने हूँ वैसा ही मैं पीछे हूँ, मैं ना कभी किसी की बुराई करता हूँ, ना ही कुछ मेरे दिल में रहता है। I am open book, मैं खुली किताब हूँ, कोई भी आए सबके लिए मेरे साथ व्यवहार एक ही रहता है, राइट। अगला है क्वेयर फेस। क्वेयर फेस मतलब अजीब आदमी है बड़ा, मैं कुछ और कह रहा हूँ वो कुछ और सुन रहा है, गुस्सा होकर चला गया, बड़ा अजीब आदमी। तो अजीब आदमी, जब कोई व्यक्ति ऐसी हरकत करता है जो हमें अच्छी लगती है, किसी व्यक्ति को अच्छी लगती है, तो हम क्या बोलते हैं, बड़ा अजीब है। तो बड़ा अजीब है, क्यूर फेस। अगला लाफिंग स्टॉक, यानी हंसी का पात्र। तो आपने देखा होगा कई बार घर में, फैमिली में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा हंसी के पात्र बने रहते हैं, कभी उनकी वेशभूषा को लेकर के, कभी उनकी बोलचाल को लेकर, कभी उनकी एक्टिविटी को लेकर के वो हमेशा हंसी के पात्र बने रहते हैं। He is a laughing stock, right. अगला है रोलिंग स्टोन, यानी एक व्यक्ति जो पलटता रहता है बार बार, जिसे हम हिंदी में कहते हैं बेपैंदे का लोटा, right. You are rolling stone, no I am not a rolling stone but he is a rolling stone, right. Miser, कंजूस। माइजर मतलब कंजूस, एक व्यक्ति जो बहुत ज्यादा कंजूस है that is called miser. Extravagant मतलब फिजूल खर्ची, एक तो है बिल्कुल खर्च नहीं करता और एक है कि इतना ज्यादा खर्च कर देता, खर्च करते रहता है, खर्च करते रहता, तो वो क्या कहलाएगा हमारा, extravagant. Now we are talking about versatile, बड़ी जबरदस्त quality. Versatile like Amitabh Bachchan, he can fight, yes, he can dance, he can sing, he can write, right, he can act. So he has different, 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 different qualities. He has so many qualities and such kind of personality is called versatile. तो इस तरह की पर्सनैलिटी versatile कहलाती है। Versatile का मतलब हो गया कि एक व्यक्ति जो बहुगुणी प्रतिभा से संपन्न है, जिसमें बहुत सारी क्वालिटीज हैं, versatile, right. Okay, next rowdy. Rowdy होता है लड़ाकू व्यक्ति, लड़ने झगड़ने वाला। राउडी राठौर जो मूवी आई थी, यस मैं उसी की बात कर रहा हूँ। So these are some common words जिसे हम लैंग्वेज में यूज करते हैं, कई बार इसका मतलब नहीं समझ पाते। तो राउडी का मतलब होता है लड़ने झगड़ने वाला, rowdy. So are you rowdy? No, I am not rowdy, I am very simple guy, right. Okay, Roadies, तो हम देखते हैं एक शो आता है, रियलिटी शो आता है रोडीज। रोडीज का मतलब क्या है? रोडीज का मतलब है कि आपके पीछे चलने वाले लोग, यानी आपने एक ऐसी मसाल कायम कर दी, आपने एक ऐसा काम कर दिया, आपको लोग फॉलो करते हैं, अपना आइडल मानते हैं और आपके पीछे लोग चलते हैं, यानी आप पद प्रदर्शक हो उनके, टॉर्च बियरर जिसे बोल सकते हैं हम लोग, रोडीज, राइट। अगला गिल्टी, अपराधी, अपने अंदर बोल सकते हैं किसी गलती को लेके महसूस करना, राइट। तो I am guilty, मैं अपराधी हूँ किसी चीज के लिए, right, I am guilty, right. So are you guilty? No, I am not guilty but I am guilty, right. So अगला बात करते हैं फ्लैटरर। आजकल दुनिया बड़ी चापलूसों की हो गई है, जो व्यक्ति चापलूस कर सकता है वो सफल हो सकता है, राइट। तो चापलूसी, फ्लैटरर, चापलूस, right. So are you flatterer? No, I am not flatterer but he is flatterer, right. Timid, कायर, एक व्यक्ति जो हिम्मत नहीं दिखाता, वो डरपोक है, कायर है, that is called timid. Orphan, अनाथ, एक व्यक्ति जो अनाथ है, जिसके पेरेंट्स नहीं है बचपन से ही, राइट। अगला है पैट्राइट। तो पैट्रियट, पैट्रियट क्या होता है? पैट्रियट होता है देशभक्त। तो एक व्यक्ति जो देशभक्त है, देश के लिए काम करता है, देश के लिए सोचता है, वो that is called patriot. तो आप साउंड का विशेष ध्यान रखिए, पैट्राइट नहीं है, पैट्रियट, राइट। अगला है डाउन ट्रोडन, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। डाउन ट्रोडन मतलब दलित, डाउन ट्रोडन मतलब दलित, मतलब दबे कुचले लोग, मतलब वो व्यक्ति जो इसका समाज में कोई स्थान नहीं है, दबा कुचला है जाति से, धर्म से, राइट। तो डाउन ट्रोडन पीपल बोलेंगे उसे। So are you downtrodden? No, I am not downtrodden, right. Minor, minor होता है नाबालिग, एक व्यक्ति जिसकी 18 साल की एज नहीं हुई, that is called minor, right. तो माइनर का मतलब नाबालिग, राइट। अनसिविलाइज्ड, आजकल हम देख रहे हैं lock down चल रहा है, लोग फिर भी नहीं मानते हैं, सड़कों पे आ जाते हैं, निकल आते हैं, राइट। तो अनसिविलाइज्ड है, they are not responsible enough, वो उतने जिम्मेदार नहीं है, they are uncivilized, right. Okay, immortal, immortal मतलब अमर, जिसे मारा ना जा सके। Are immortal? No, I am not immortal, right. आज आपने इतनी सारी क्वालिटीज, इतने सारे प्रोफेशंस को सीखा और इन प्रोफेशंस, इन क्वालिटीज को हमें उसी स्ट्रक्चर के साथ प्रैक्टिस करना है। Are you? No, I am not, but he is, right. So I hope ये सारी वोकैब, ये सारे प्रोफेशन एंड क्वालिटीज आपको हेल्प करेंगे। कुछ स्टैंडर्ड है, आप इसे इंग्लिश में शामिल कीजिए, बोलिए, प्रैक्टिस कीजिए और आपकी इंग्लिश। अभी तक हमने इतने सारे लेक्चर सीख लिए हैं, now we can practice in English only and then after we will go ahead, right. Okay, so stay home, stay safe, bye bye, take care, see you in next video.